आज की क्लास में जो हम आप से डिस्कस करते ही आ रहे हैं रोटेशन बोशन के बारे में और इसके बारे में पहले भी हम लोग इसके बारे में काफी इंफोरमेशन ले चुके हैं बच्चों इसे पहले जो हमने बाद किया था एक सिंगल ब्लॉग के बारे में बात किया था आज यहां पे एक मास क्याप्टर अमयम है और यह ब्लॉग फड़ा डोनों एक ही रस्टी से एक ही पूली के तो पूब लगा एक एकसेलेशन डाउन बड़ और एक एकसेलेशन हैं मैंने आप लोगों को इस चीज की बारे में क्लास्प ने बता रखा था कि जो हम लॉट आप पूर्शन पड़ते थे तो वहां पर ये रोप स्लाइड नी करता था कर आप कि सब्सक्राइड करेंगे बच्छों यहां पर यह पूली को रोटेट नहीं करता था फोलि के ओपर रोप करने का कामा शामुं étant एक linear acceleration है block का और साथ साथ rotate कराने की वज़ाद से tension force के इस kooli के अंदर भी acceleration आया है उस acceleration के बारे में जो हम बात करते हैं this is no another one angular acceleration ओके तो है यह हम इसके बारे में बात करते हैं सबसे पहली चीज़ हमने बात कही थी कि किसी भी problem को बनाने से पहले उसकी stepping हम जाने है step first step क्या है second step क्या है third step क्या है तो बचो सबसे पहली बात हम यह बात कर लेते हैं यहाँ पर किस सबसे पहला काम यह होता है कि free body diagram की बारे बात करते हैं बचो FBD of mass cattle आप देखिंगे यहाँ पर यह body है इसका mass M है और यह acceleration से नीचे की तरफ जा रहा है पता है हमें mg यहाँ पर आपके पास tension फिर मैंने यह बोला था कि सबसे पहला इस टेप यह होना है इस डिरेक्शन में body का movement हो रहा है हम क्या करेंगे हैं आप Newton's second law Newton's second law में क्या होता है है आप body की नीचे ले जाने वाला कॉन है पता है आपको mg-t is equal to m into a clear अगर मैंने बात क्या आप से आपर fbd of mass small m obviously force of gravity tension but हमें एक चीज़ का ख्याल लगना होगा जब उन law of motion में पढ़ते थे तो वहाँ पे rope के slide होने की वज़ा से आप मेरी बात समझ रहे है rope के slide होने की वज़ा से यहां और यहां हम tension को as you say मांते थे यहां पर भी टी लग रहा है और यहां पर भी टी लग रहा है लेकिन यहां पर tension slide नहीं कर रहा है फुली के उपर बलके यह tension rotate कर रहा है तो tension जब rotate कर रहा है इसका मतलब है कि यह tension torque provide कर रहा है आप इसलिए देखे अकसर हम यह confuse कर जाते हैं कि sir laws of motion में हम same tension लेते हैं और यहां पर भी तो उसी तरह का situation है यहां पर भी तो यह rope हो यह rope है तो यहां पर हम T1 और यहां पर T1 और यहां पर T2 क्यों लेते हैं तो फर्क इतना होता है कि वहां पर slide की वज़ा से और यहां पर rotate करवाने की वज़ा से हम tension को assume T1 और T2 अलग अलग tension बानते हैं due to the rotational effect तो आईए हम बात करते हैं आप से यहां पर बच्छा mg इसमें क्या लग रहा है यहां पर T1 और यहां पर भी आपके पास mg और बच्छों यहां पर मैंने अभी आपको क्या बता है यहां पर T2 तो इसलिए हम जब free body diagram अगर इस ब्लॉक के बारे में बात कर रहे हैं तो इसके ओपर लगने वाल आपके पास कितना हो T1 तो यहां पर भी क्या होगा आप बताएं यहां पर और अगर यह ब्लॉक ऊपर की करफ जा रहा है तो हम यहां पर T1 की जगप बच्छों क्या लिख सकते हैं यहां पर T2 बोड़ी का एक्सेलरेशन का ना बताएं आप यहां पर एक बहुत ध्यान से समझने वाली चीज़ है यहां तो अभी हमारे पास equation क्या लिख सकते हैं बच्छों यहां पर mg-T2 is equal to mass into acceleration this is the equation number 2 तो अभी हमने FBD इसके और इसके बारे में बात कर रहा हूं अब जो मैं आप से बात कर रहा हूं यहां पर अब मैं बात कर रहा हूं FBD of sorry अब ध्यान से देखेंगे आप FBD of Pooley अगर मैंने Pooley के FBD के बारे में बात किया है और यह Pooley rotate कैसे कर रही है किस डिरेक्शन अब जो एक सीता बताएं आप यहां पर लगने वाला टेंशन है T1 और आपके पास इसमें जो लगने वाला आपके पास टेंशन कितना पहले बताएं आप यहां पर T2 this is the word axis of rotation this point के लोग जो body rotate करती है this is the axis of rotation और यहां से यह मैंने इसके radius को कितना माना है मैंने यहां से R और यह भी है R तो यह जब rotate कर रहा है इसका मतलब है कि rotate तभी करेगा जब इसके ओपर क्या applied होगा torque applied होगा तो यहां पर torque को provide करने वाला जो factor है वो कौन है obviously tension force और torque is equal to क्या होता बच्छो applied force into perpendicular distance from the axis of rotation आपने देखा है कि यह point इसको मैंने मान लिया O this is the what axis of rotation और यह force आपको rotate कराने हो लगाने P1 और यह R उसके क्या perpendicular similarly यहां पे भी आपके पास tension है यह R क्या है यहां पे perpendicular but अब यह देख रहा है कि rotate किस direction में हो रहा है इस direction में या इस direction clockwise या anticlockwise तो जिस direction में भी rotate हो रहा है हम उधर की tension को T1 लेंगे यह as as when कुछ भी आप ले लें यहां पे तो इस tension में से इस tension को हम क्या दर हैंगे subtract कर देंगे तो difference of tension, tension के difference की वजह से ही यहां पे क्या आएगा? rotation आएगा आपने जो आप किसी भी चीज को rotate करेंगे ऐसे या ऐसे तो अगर इधर rotate कर रहे है तो इस direction यह मानना अगर T1 तो यह T1 minus T2 अगर आप rotate करा रहे है ऐसे तो यह अगर ऐसे भूं कर रहा बचो यहां पे तो अगर आपने इसको T2 माना था इसको T1 तो हम क्या लेखेंगे? यस बताइए T2 minus T1 अर यह okay clear है जिस direction में भी pulley का rotation हो रहा है उस direction में लगने वाले tension को हम पहले लेते हैं और आपके पास आपके पास टॉर्क क्या हो रहा है यहां पर जहां से देखेंगे आप यहां पर टॉर्वन माइनस इस इकल टू आई इंटू अलफा ओट इस आई बच्चों आई इस दा मोमेंट आफ इनर्शिया दिस आपको पता है कि अधर कोई भी बॉड़ी इसके पास मास हो और वो अपने axis of rotation पर रोटेट कर रहा है तो मास की जग़ा पर आपके पास क्या स्ट्राइट कर रहा है यह आई और चुकि बडी रोटेट कर रही है तो वहां पर जो आइक्सेलरेशन आया है इस एक्सेलरेशन इस नोरे दो आपके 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 जाने आपके अगर आप R x F आपने लिखा तो कितना लिखें हैं? T1 R minus T2 R इसके लिए दो बच्चों कितना लिखें हैं? I alpha I OK तो यहाँ से यह मैंने क्या लिखा? हम क्या लिख सकते हैं? T R sin theta या T2 R sin theta But in each case इन दूरों के बीच का angle यहाँ पर बच्चों कितना लिखें हैं? 90 और sin 90 की value हम कितना लिखें हैं? 1 तो finally इसके बदे हम क्या लिख सकते हैं? T1 R minus T2 R is equal to I alpha तो बच्चों हम यहाँ से ऐसे लिख सकते हैं R को अगर मैंने क्या निकाला T1 minus T2 is equal to I to alpha और शायद इस relation को हम लोगों ने पढ़ रखा है कि A is equal to R into alpha therefore alpha is equal to A T upon R everyone clear है? तो अगर मैं आप से बात करूँ R T1 minus T2 is equal to I alpha क्या पर बच्चों कितना लिख सकते हैं? A by R तो हमने यहाँ से T1 minus T2 is equal to I A upon R is equal to Okay, this is the equation number 3 तो आपको मैंने क्या बताया? सबसे पहला step यह देख रहा है कि आपके पास body का moment किस तरफ हो रहा है? जिस तरफ भी body का moment हो रहा है सबसे पहला काम होता है FBD बनाएगा दूसरा आप step यह करेंगे कि आप newton second law को आपने follow किया free body diagram निकालने के बाद बराने के बाद आपने newton second law उसके बाद मैंने क्या कि इसके बार में बात क्या pulley के बार में यान रखिएगा कि जिस direction में भी pulley का rotation हो रहा है उस तरफ के tension को हम पहले लेते हैं और जिस तरफ और उसके बाद हम क्या दो रहेंगे? तो इन tension के difference के वजह से ही इस pulley के अंदर rotation डिवलोप हो है अगर दोनों में tension equal होते हैं तो कभी भी यह rotate नहीं होता बलके equilibrium condition आता और you know that के equilibrium के condition में कभी भी rotational effect नहीं होता और you okay everyone? समझ में आरी ही बात यहाँ पे? clear? तो यह मैंने आपको यह समझाने की मैं कोशिश कर रहा हूँ है आपे कि सबसे पहला काम किस रखे कोशन में हम क्या करेंगे? यह T1 और T2 हमने दो different tension लेने का मतलब क्या हो है यह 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 rotational effect है तो rotational effect जब भी होगा तो रसी तो सेम होगी बट उस रोब को हम as you different करेंगे due to rotational effect तो हमने एक, दो और ती और अभी तीनों equation को हम solve पर सेंगे आईए हम बात करते हैं इसी तरह से अगली सवाल की बारे नगर हम बात करें आफसे अब आप देखें यहां पर होने क्या क्या है यहां पर हमने दो आइडेंटिकल पुली मान लिए यहां पर हमने दो मास किया यहां पर यह ब्लॉक यहां जा रहा है और यह ब्लॉक बच्चों कहा रहा है और दिरेक्शन अब आप यह ब्लॉक नीचे जा रहा है इसका अज़रेशन अरे बात आप और बच्चों अगर यह ऐसे जा रहा है इसका एक्सेलरेशन इस डारेक्शन है अभी हम लोग इस चीज के बारे में बात कर चुके हैं आपने देखा है कि रोग तो सेम है लेकिन चुकि यहां पर स्लाइड नहीं कर रहा है बलकि क्या कर रहा है बच्चों रोटेट कर रहा है तो जब रोटेट करेंगे तो हम क्या करेंगे एजियों करेंगे रोग को डिफरेट एजियों करते हैं समझ्या आई बात यहां पर अगर यही लॉग आफ मोशन होता तो मैं फिर बार बार कर रहा हूं सब को आप एजियों कर रहें टी वर चुकि रोटेशनल एफेक्ट है तो हम टेशन को एजियों डिफरेंट बानते हैं प्रेशन के डिफरेंज की वज़ा से ही बॉडी में रोटेशनल एफेक्ट आता है तो सबसे पहली बात आप तुद बताएंगी क्या कर सकते हैं हम पहला गाम बच्चो अगर मैनि यहां से अगर हम बात कर रहे हैं आप बच है मुझे कि एम जी है बच्व यहां पर मैंने कितना वारा यहां पर टी-3 ओके इवन टी-2 एंड टी-3 अब किस चीज के बारे में थोड़ा साब ध्यान से देखेंगे किस चीज में कि अगे कि भाल टी-3 सकतली ऑाता है कि अगरी इवना कि देगी हैं ग प到底 है कि अगे थæ aucunकutिसी है कि आर रख बा मैंस्व पर देखेंगे खलते हैं उने कि औुछरे चली है ज्चार करने दूला आपट करने दिए नहीं आपको तरहिए है यसिए नहीं थानीं हो तरहिए कि तरहिए है बहुत ध्यान से और बहुत आसान से चीज़े हैं अब आपको थोड़ी थोड़ी बात समझ में आने लगी हो अगर ये बॉड़ी अगर ये पूली रोटेट इस डारेक्शन में कर रहा है तो मैंने क्या बोला है यहां पर इसके और इसके बीच में यह है टी वन नीचे लाने इसके बारे में बात के तो आप मुझे बताएं क्या लिखेंगे आपे टी टू आर माइनस पी थी आर इस इकुल टू बच्चो कितना लीख सकते हैं आई अप समझ रहें आपको इसके लिए रोटेशन एफिट रोडियूस कराने वालों है आपे डिफरेंस आफ टी वन माइ और इसके लिए इसके लिए रोटेशन एफिक्ट जो हो रहा है इसमें टेंशन में डिफरेंस क्या होगा है आपे टी टू आर माइनस टी थी आर इस इकल टू आई हो के आपको बात स्वाट में आ रही गा तो हम यहां से और टी वन मैनिस टी टू इस एकल टू आपको पता है कि अल्फा is टू यकल टू इस तो बच्चो डिफ्रेंस आप टी वन मैनिस टी टू इस इस एकल टू आई अपान रिष्क अब आग से का तो यहां पे tension कर के difference की वाज़ा से रotational effect और यहां पे tension के difference से rotational effect तो यह body इदर जा रही थी तो t1-t2 और यह body इदर आ रही थी तो क्या ले सकते हैं और आपके t2-t3 तो मैं ने इक बाद किया इसको equation number आपने first माना और इसको equation number second यह काम तो आपको पता है बहुत अच्छे दरीका से इसके बारे तो क्या लिख सकते हैं P3-MG is equal to MN. इसको equation number हमने तीन वाना बच्चों और इसको equation number 4 बच्चों सुन में आई बात यहां पर. अब आप क्या करेंगे यहां पर? from equation 1 and equation 2 आप लिख सकते हैं यहां पर T1-T2 is equal to I A by R square और क्या मैंने बच्चों है यहां पर T2-T3 is equal to I A by R square. आप क्या करेंगे यहां पर T1-T3 आप लिख सकते हैं यहां पर T1-T3 तो आप ने क्या देए हैं यहां पर T1-T3 डारेक्टरम क्या लिख सकते हैं? 2 I A by R square लोगने यहां से किसका difference निकाला है मैं यहां पर? difference between the T1 and T3 अब हम क्या पर रहेंगे? from equation 3 and equation 4 आप देखें यहां पर M G minus T1 is equal to M A और again T3 minus M G is equal to this आप बदाएं यहां पर G M minus M minus कितना लिख सकते हैं बचाएं यहां पर T1 minus T3 is equal to A M plus M और हम लोगों ने T1 minus T3 की वैलो अलड़ी यहां पर रखा है तो बच्चों यहां पर आप लिख सकते हैं G M minus M minus T1 minus T3 के यहां पर बच्चों कितना लिख सकते हैं? 2 I A by R square is equal to A M plus M और अब आप के लिए acceleration निकालना असान हो गया आप इस तीज को यहां ले जाएंगे A यहां से common निकालेंगे and finally you will get the result of बच्च कितने acceleration से move कर रहा है आप यहां से find out कर सकते हैं तो आज की class में जो हमने study किये है जो हमने बात बताने की आपको कोशिश यह किया है कि rotational effect होने की वज़ा क्या? rotational होने की वज़ा यह है बच्चों कि tension के बीच में difference due to the difference of tension the pulley can rotate अगर आपने दोनों tension को equal मान लेंगे तो कभी भी rotate rotational effect नहीं आएगा तो होपस हो आज की class में बच्चों आपको बाते सहंग में आई होंगी वेल सही इसकी उपर बहुत सारे इस तरह के सवाल है और सबसे पहली बात एक basic concept होना अमने ले बहुत जरूरी है आगे एक class में मैं आगे और बात करूंगा यहां पर थैंक्यू आज की class में यहीं तरह करें ओके आगे